दोस्तों जय श्री राम, जय bageshwar dham sarkar, जय हनुमान। दोस्तों अगर आप bageshwar dham sarkar को सच्चे दिल से मानते हैं, उनकी पूजा करते हैं, तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखें जय श्री राम, जय bageshwar dham sarkar जरूर लिखें, जिससे कि आपकी हर मनोकामना जल्दी जल्दी पूरी हो जाए। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपके पूज्य गुरु जी के अनुसार बहुत ही अचूक और रामबाण उपायों के बारे में आपको बताएंगे। दोस्तों जैसे कि हमारे सप्ताह में जो हिंदू धर्म में सभी जो दिन है यह अलग अलग देवी देवताओं को समर्पित होते हैं। शुक्रवार का दिन मां लक्ष्मी को समर्पित है और महालक्ष्मी को धन की देवी कहा जाता है। मां लक्ष्मी धन, सुख, संपत्ति, ऐशो आराम तथा धन संपदा की देवी कही जा आती हैं। तो वीडियो को ध्यान से देखना। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को शुक्रवार के दिन वह ऐसी कौन सी गलतियां हैं जो नहीं करना चाहिए और शुक्रवार को संतोषी माता का व्रत भी किया जाता है, पूजा की जाती है, तो इस दिन क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए जिससे परिवार में दोष ना लगे और शुक्रवार के दिन किए जाने वाले उपाय बताऊंगा। आगे बढ़ने से पहले आपसे हाथ जोड़ के विनती है, अगर आप bageshwar dham sarkar Balaji महाराज को मानते हैं, उनकी पूजा करते हैं, तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और नीचे कमेंट जय श्री राम, जय bageshwar dham sarkar जरूर लिखें, जिससे कि आपकी मनोकामना जल्दी पूरी हो जाए। हे माता लक्ष्मी, शुक्रवार की आपकी इस वीडियो को जो भी लायक करें उसकी जन्म जन्मांतर की गरीबी को दूर कर देना, उसके दुख दर्द दूर कर देना। जय माता लक्ष्मी। शुक्रवार का दिन मां लक्ष्मी को समर्पित है और महालक्ष्मी को धन की देवी कहा जाता है। मां लक्ष्मी धन, सुख, संपत्ति, ऐशो आराम तथा धन संपदा की देवी कही जा आती हैं। तो वीडियो को ध्यान से देखना। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को शुक्रवार के दिन वह ऐसी कौन सी गलतियां हैं जो नहीं करना चाहिए। हमारे धर्मशास्त्र कहते हैं कि माता लक्ष्मी प्रत्येक मनुष्य के द्वार सात बार आती है, लेकिन कई ग्रंथों में ऐसे लिखा है कि प्रत्येक शुक्रवार को माता लक्ष्मी हर मनुष्य के द्वार पर आती है। आपने अगर अपने घर के मुख्य द्वार पर अगर मिट्टी की बनी सुराही में पानी भर करके रखा है या फिर घर के मुख्य द्वार पर दीपक जला करके रखा है, तो ऐसे घर में मां लक्ष्मी प्रवेश कर जाती हैं। ऐसे घर में धन की वृद्धि होती है। धर्मशास्त्र यह भी कहते हैं माता लक्ष्मी शाम पाँच से सात बजे के बीच में लेकर के जो एक सौ एक बजे के बीच इन्हीं के आसपास में माता लक्ष्मी हमारे घर में प्रवेश करती हैं। तो हमें इस बात का विशेष ध्यान रखना चाहिए, हमें अपने घर के मुख्य द्वार पर कभी भी जूते चप्पल नहीं रखने चाहिए, झाड़ू नहीं रखनी चाहिए। अगर कोई व्यक्ति अपने घर के मुख्य वार पर सायंकाल के बाद सायंकाल के बाद माता लक्ष्मी हमारे घर में आती है। शुक्रवार के दिन तो अगर सायंकाल के समय में आप अपने घर के मुख्य द्वार पर अगर झाड़ू रख देते हैं या फिर चप्पल रख देते हैं तो माता लक्ष्मी तुरंत लौट जाती है और माता लक्ष्मी क्रोधित अवस्था में लौटती है। और जिस घर में मां लक्ष्मी प्रवेश ना करे ऐसे घर दरिद्र हो जाते हैं, ऐसे घर में उनकी बड़ी बहन दरिद्रता प्रवेश करती है। आपने जरूर देखा होगा सब मनुष्य अपने घर के मुख्य द्वार पर नींबू और जो हरी मिर्च होती है यह टांग करके क्यों रखते हैं? इसको टांगने का कारण है, जिस घर में नींबू और जो हरी मिर्च टंगी होती है उस घर में माता लक्ष्मी की बहन दरिद्रता प्रवेश नहीं करती, क्योंकि दरिद्रता देवी का मुख्य आहार नींबू और मिर्ची है। इसलिए यह भी कहा जाता है कि अपने घर के फ्रिज में कभी भी एक साथ नींबू और मिर्ची नहीं रखने चाहिए। जिस घर के फ्रिज में अगर एक साथ नींबू और मिर्ची रखे जाते हैं वह घर कंगाल हो जाता है, उस घर में धन का अभाव होने लगता है, उस घर में दरिद्रता आ जाती है। और जिस घर में दरिद्रता प्रवेश कर जाए, दरिद्रता आ जाए, उस घर में हमेशा दुख और तकलीफ आती है, क्योंकि दरिद्रता देवी के साथ में दुख और तकलीफ यह दोनों उनके सेवक के रूप में चलते हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में मां लक्ष्मी प्रवेश कर जाएं, आप भी धन वैभव से परिपूर्ण बने रहे, तो वीडियो को पूरा जरूर देखना। आप ही लोगों के फायदे के लिए यह वीडियो मैं आप लोगों के लिए बना रहा हूं। माता लक्ष्मी को प्रसन्न करना चाहते हैं तो शुक्रवार के दिन जो दूध से बना कोई भी पदार्थ जैसे कि पेड़ा है, मीठा है, यह समर्पित कर सकते हैं। इससे माता लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं। एक बात और, माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्त करने का तीव्र एवं रामबाण प्राचीन एक उपाय बता रहा हूं। तो आपको शुक्रवार के दिन जो लाल कलर की चुनरी है उसमें दो से आपको खोया मिठाई डाल देनी है। कहने का मतलब है जो दूध से बनी मिठाई होती है वह डाल देनी है। और पीपल पेड़ के नीचे में शाम के समय में रात होने से पहले ही यह उपाय करना है, क्योंकि रात में इनकी बहन दरिद्रता का वास हो जाता है, तो रात होने से पहले ही उपाय करना है। तो आपको लाल चुनरी में पांच तरह की या फिर तीन प्रकार की जो मिठाइयां होती हैं, या फिर चाहते हो तो दूध से बनी जो मिठाई होती है वह माता लक्ष्मी को आपको यह बोलते हुए चढ़ाना है कि हे माता लक्ष्मी, हमारे जीवन में जो धन का अभाव है वह अभाव को दूर करें। हम आपकी प्रसन्नता हेतु यह आपको कुछ चीज भेंट कर रहे हैं। वो जो चीज आप भेंट कर रहे हैं वह आप माता लक्ष्मी को बोल सकते हैं। इससे आपके जीवन में जैसे कि धन का अभाव हो तो धन का अभाव समाप्त हो जाता है। आप में से अधिकतर लोग बोलते हैं, गुरुजी माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए हम कौन सा रत्न धारण करें? शुक्र रत्न आता है। शुक्र रत्न जिसे हम ओपल बोलते हैं, देखिए जो माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने वाला शुक्र ग्रह को मजबूत करने वाले रत्न कहे गए हैं, वह है हीरा पन्ना। काफी महंगे हैं, मिडिल क्लास के लोग पहन नहीं पाएंगे, तो एक काम करना, जो ओपल आता है ओपल का रत्न धारण कर सकते हैं। हम कई प्रकार की जड़ी बूटी के बारे में भी बता चुके हैं, जड़ी बूटी में भी बहुत पावर होती है। अगर आप उदाहरण करना शुरू कर देते हैं, जैसे कि पीपल की जड़ ही जो है धारण करना शुरू कर दीजिए, बेल की जड़ भी पहन सकते हैं, इसे भी धनदायक एवं सुख इसे प्रदान करने वाला कहा गया है। तो शुक्रवार के दिन आपको और क्या करना चाहिए, तो माता लक्ष्मी का जो श्री यंत्र है, आप उन्हें दूध में स्नान करा दीजिए। दूध में स्नान कराने के बाद इनके जो दूध के छींटे पूरे घर में मार सकते हैं, या फिर जो व्यक्ति इसे नित्य पीता है उनकी बुद्धि बहुत ही तीव्र हो जाती है। अगर जीवन में चल रही जो परेशानी आकस्मिक जैसे दुर्घटनाएं बहुत से लोगों को हो जाती हैं, ऐसे व्यक्ति बचना चाहते हैं तो श्री यंत्र को आपको दूध से नहला देना है। आप चाहें तो गंगा जल से भी स्नान करा सकते हैं, दूध नहीं पाते तो सादे पानी से भी स्नान करा सकते हैं और इस पानी का छींटा आप अपने वाहन में मार सकते हैं। बहुत से लोगों की दुर्घटना हो जाती है, कई लोगों का तो एक अंग भी काम करना बंद कर देता है। तो अगर आप दुर्घटना से हमेशा बचे रहना चाहते हैं तो प्रत्येक शुक्रवार को इनके पानी का छींटा मार देना है। इससे यह बेनिफिट होगा, सदा आप दुर्घटना से बचे रहेंगे। आपके घर में आपका जो वाहन है उसमें लक्ष्मी का वास होगा, आपके के घर में धन्य धान की भी वृद्धि होगी। तो माता लक्ष्मी की प्रसन्नता, उनकी कृपा प्राप्त करने के लिए आप चाहते हैं कि माता रानी की प्रसन्नता घर पर हमेशा बनी रहे, वह खुश रहे, तो जो सुराही होती है, मिट्टी की बनी हुई जो जो सुराही होती है, इसे घर के उत्तर दिशा की तरफ इसमें जल भर के जरूर रखिए। इससे माता लक्ष्मी का आदर होता है, माता लक्ष्मी प्रसन्न होती है। माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्त करने के लिए एक तांबे के लोटे में उसमें जल भर करके एक सफेद कलर का पुष्प डाल करके घर के मुख्य द्वार पर जरूर रखा करें। डेली अगर नहीं रख पाते हैं तो शुक्रवार के दिन यह उपाय जरूर किया करें, इससे माता लक्ष्मी प्रसन्न होती है। दोस्तों, घर में आप जो है बांसुरी रख सकते हैं, घर में आप जो है शंकर रख सकते हैं, पिरामिड रख सकते हैं, एकाक्षी नारियल रख सकते हैं, या फिर आप जो है घर में जो कौड़ी है, पांच कौड़ी लाल कलर के कपड़े में बांध करके उत्तर दिशा में या फिर पूजन स्थान पर रखें। इससे माता लक्ष्मी कभी भी आपके घर का परित्याग नहीं करती माता लक्ष्मी आपसे प्रसन्न रहती हैं। धन संबंधी समस्याओं से जूझ रहे हैं, जीवन में कोई परेशानी बहुत बड़ी आ गई है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, तो पीपल वृक्ष में एक अदृश्य शक्ति होती है, उसी से मैं आप लोगों को सारी मनोकामना पूर्ण करने का उपाय बता रहा हूं। तो पीपल में रहने वाली अदृश्य शक्ति को शुक्रवार के दिन आपको एक पाव बताश पांच शुक्रवार को लगातार ध्यान से यह उपाय नोट करके रखना। लगातार पांच शुक्रवार को एक पाव बताशे आपको चढ़ाना है। बताशे वैसे बहुत ही सस्ते मिल जाते हैं, महंगे नहीं होते हैं। तो पांच शुक्रवार तक शाम के समय में एक पाव बताशे आपको पीपल के वृक्ष में रहने वाली दिव्य शक्ति को चढ़ाने हैं। सर्वप्रथम तो आपको दो से पांच अगरबत्ती जला देनी है। वहां पर आपको प्रार्थना करनी है कि पीपल पर रहने वाली अदृश्य शक्ति हमारी मदद करो, इस कार्य में हमारी सहायता करो। इस प्रकार से आपको प्रार्थना करते हुए आपको जो बताशे हमने बोले हैं कि एक पाव की संख्या में रखने हैं, वो बताशे आपको आपने अगर जैसे कि वह बताशे पॉलिथीन में रखे हैं तो पॉलिथीन खोल करके आपको पॉलिथीन की बजाय जो पीपल के पत्ते के हैं उसके आपका दोने तैयार करके उसी में आपको डाल देने हैं। फिर आपको उन्हें भोग के लिए देने हैं। भोग के स्वरूप में जैसे कि आप बताशे देंगे, उसके बाद आपको एक लोटा जो जल रखा है उस पानी से आपको उनकी प्यास बुझानी है। आपको बोलना है कि मैंने आपको बताशे दे दिए हैं, अब मैं आपका क्षुधा शांत करने के लिए यह पानी अर्पित कर रहा हूं। पानी आपको नीचे गिरा देना है। उनका ध्यान करते हुए, पीपल में रहने वाली अदृश्य शक्ति का ध्यान करते हुए पानी आपको नीचे गिरा देना है। तो इस उपाय से अधिकतर देखा गया है पीपल में रहने वाली जो दैवीय शक्ति होती है, अदृश्य शक्ति होती है, वह आपकी मदद करती है, स्वप्न के माध्यम से मदद करती है। किसी ना किसी माध्यम से आप जिस भी समस्या से जूझ रहे हैं उस समस्या से आपको उबार देगी, निकलेंगी। धन संबंधी समस्या हो उससे भी निकलेंगी। जीवन में परेशानी, कर्जे का भार है, आपको समझ में नहीं आ रहा है, तो सारी समस्या से आपको तो यह शुक्रवार के दिन उपाय करना होता। तो मित्रों, अगर वीडियो अच्छा लगा होगा, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और नीचे कमेंट जय श्री राम जय bageshwar dham sarkar जरूर लिखे, जिससे कि आपकी मनोकामना जल्दी पूरी हो जाए।